ओम शांति। शिव महोत्सव में आज फिर आप सबका बहुत बहुत स्वागत। हमारा सौभाग्य खास माउंट आबू से हमारे साथ बहुत सीनियर ब्रह्मा कुमारी सिस्टर, जिन्हें आप अच्छी तरह से पहचानते हैं, उषा बहन जी हैं, उनका स्वागत करते हैं। ओम शांति।
ओम शांति।
उषा बहन, अभी जो हम बात कर रहे थे, जो हमें इन दिनों बात समझ में आई है, जब हम बिल्कुल एक क्लियर क्लैरिटी से परमात्मा को भी समझे हैं कि वो शिव, जिन्हें हम प्यार से बाबा, हमारे पिता हैं, वो पुकारते हैं शिव बाबा के रूप में, उनकी जयंती को हम महाशिवरात्रि के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। गीता की बात हमने की थी, अभी तक जो बात क्लियर होती गई है कि वो परमात्मा द्वारा दिए गए महावाक्य हैं, जो आज पूरा विश्व एक्सेप्ट कर रहा है क्योंकि वो मानवता के लिए हैं।
हम्म हम्म
और परमात्मा यानी कि शिव, तो फिर अभी तक हम इस कंफ्यूजन में क्यों थे, या ये बात क्यों थी कि वो गीता उवाच जो है, जो वो गीता उपदेश है, वो श्री कृष्ण द्वारा दिया गया है?
जी।
क्योंकि ये एक बहुत बड़ा प्रश्न उठता है। हम अपने सभी दर्शकों से बार-बार ये कह रहे हैं कि हमारा पूरा प्रयास है हम सही परिप्रेक्ष्य में ज्ञान को समझें, लॉजिक की, तर्क की कसौटी पर उसे हम कसते जाएं, देखते जाएं, तब जब जो बात सही लगे उसे एक्सेप्ट करके उसका अनुभव करें। यहाँ हम आपसे पूछना चाहते हैं,
ऐसा है कि जो बात श्रीमद् भगवद गीता में कही गई है और भगवान ने भी जब अपने परिचय के विषय में कहा और अर्जुन को भी इस बात का संशय आया कि जब आप कहते हो कि आप अजन्मा हो, निराकार हो, सूक्ष्म ते सूक्ष्म, अणु से भी अति सूक्ष्म हो, तो फिर जो मेरे सामने है वो कौन है? तो ये प्रश्न अर्जुन के मन में भी आया और इसीलिए उन्होंने शायद भगवान को कहा कि हे प्रभु, अगर आप मुझे योग्य समझते हो तो मुझे वो दिव्य दृष्टि प्राप्त कराओ जिससे मैं आपके वास्तविक स्वरूप को देख सकूं। और इस तरह से ग्यारहवें अध्याय के अंदर जब परमात्मा ने अपनी वास्तविकता का दर्शन कराया अर्जुन को दिव्य दृष्टि प्रदान करते हुए, तो उस समय हजारों सूर्य से तेजोमय स्वरूप का साक्षात्कार कराया, जिसका तेज स्वयं अर्जुन भी सह नहीं सका। और उसने कहा कि बस करो प्रभु, ये तेज मैं सह नहीं पा रहा हूँ। यानी ये बात स्पष्ट हो जाती है कि परमात्मा का जो दिव्य स्वरूप था वो तेजोमय स्वरूप था, ज्योति स्वरूप था।
वो ज्योति स्वरूप।
और हजारों सूर्य से जैसे आकाश मंडल के अंदर एक साथ हजारों सूर्य उदय हो गए हो, इस तरह का दिव्य स्वरूप था।
शिव है सूर्य, हम सूर्य की किरणें, ज्ञान उजाला शिव से पाना है।
सत्यं शिवं सुन्दरम्।
यहाँ वहाँ हम।
कितना ही भटके, शिव ही अंततः सबका ठिकाना है।
सत्यं शिवं सुन्दरम्।
शिव समुद्र है, हम सरिताएं, मधुर मिलन के स्वप्न सजाए। शिव सहज समर्पण स्वीकार करता,
मधुबन का स्वयं श्रृंगार करता।
हर कली हर फूल से वो प्यार करता, हर कली हर फूल से वो प्यार करता।
परमात्मा ने जो आधार लिया, अकॉर्डिंग टू गीता जो आधार लिया, वो भगवान ने यही कहा कि हे अर्जुन, मैं अति साधारण रूप में आता हूँ, पर काया प्रवेश करता हूँ, इसीलिए मूढ़मती मनुष्य मेरे वास्तविक स्वरूप को न जान पाते हैं न पहचान पाते हैं। तो इसका मतलब श्री कृष्ण के रूप में अगर भगवान आते थे तो कौन व्यक्ति नहीं पहचानते थे।
हम्म।
और परमात्मा को दिव्य कार्य करना था, अधर्म का विनाश, सतधर्म की स्थापना करनी थी। अगर श्री कृष्ण के रूप में आए इस कलयुग के अंदर या अधर्म के समय पर, तो कौन व्यक्ति उनको कार्य करने देता?
हम्म।
सारे लोग इकट्ठे होकर के उनके पास में दर्शन के लिए या उसके पैर छूने के लिए पहुंच जाते थे, तो भगवान अपना कार्य नहीं कर पाते थे। और इसीलिए उसने कहा कि मैं अति साधारण रूप में आता हूँ, जिस कारण मूढ़मती मनुष्य मुझे पहचान नहीं सकते हैं, मूर्ख मेरा उपहास करते हैं, और कोटों में कोई, कोई में भी कोई विरला मेरे यथार्थ स्वरूप को जानकर पहचान कर मुझे प्राप्त कर लेते हैं। यानी कोटों में कोई, कोई में भी कोई विरला, यानी कितना साधारण स्वरूप होगा।
हम्म।
तो वो साधारण स्वरूप जो श्री कृष्ण का ही साधारण नर का स्वरूप, इसीलिए कहा गया है कि नर ऐसी करनी करे जो नर नारायण बने, नारी ऐसी करनी करे जो श्री लक्ष्मी बने। अर्थात श्री नारायण का, श्री कृष्ण वही श्री नारायण है, तो श्री नारायण का जो साधारण नर का जो स्वरूप है कलयुग के अंदर जो नर का स्वरूप है, उसी में ही परकाया प्रवेश की और उसी में परकाया प्रवेश करके उन्हें वो कर्म सिखाए और वो रियलाइजेशन दिया जिससे वो नर से सो श्री नारायण, नारी से सो श्री लक्ष्मी बनाए।
जो कलयुग में है। हम्म।
वेद व्यास जी ने इसलिए कहा कि श्री कृष्ण के तन में आए, लेकिन श्री कृष्ण के तन में उस स्वरूप में नहीं। श्री कृष्ण तो सतयुग के अंदर फर्स्ट प्रिंस हो गया।
हम्म।
इसीलिए भक्ति में एक भजन गाते हैं, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण नमो वासुदेव।
कि उसमें सारे श्री कृष्ण के स्वरूप स्पष्ट किए एक ही जन्म के, कि जिसको बचपन में श्री कृष्ण कहा, वही जब थोड़ा बड़ा हुआ, ग्वाल बाल बना तो उसको गोविंद कहा, वही जब रास लीला रचाते हैं तो हरे मुरारी कहा, वही जब राजगद्दी पर बैठते हैं तो नाथ नारायण कहा, वही वासुदेव का पुत्र। और वो नारायण के साथ एक प्रीफिक्स हमेशा जोड़ते हैं हम, सत्य नारायण या सूर्य नारायण।
हम्म।
यानी सत्य नारायण सूर्य नारायण ये स्पष्ट करता है कि वह सत्युग के राज्य करता थे।
अजर अमर शिव पिता अजन्मा है, निराकार है सत्य सनातन है।
सत्यं शिवं सुन्दरम्।
हृदय लगाकर प्रेम लुटाता है, भगवन ऐसा अलख निरंजन है।
सत्यं शिवं सुन्दरम्।
शिव विराट है, हम बिंदु मात्र हैं। शिव महादानी, हम योग्य पात्र हैं। बिन मांगे ही अनुग्रह वो उदार करता।
मधुबन का स्वयं श्रृंगार करता।
हर कली हर फूल से वो प्यार करता, हर कली हर फूल से वो प्यार करता।
यहाँ एक बात हम और क्लैरिफाई कर लेते हैं, अपने आप को एक बार फिर याद दिला दें कि जब हम महाभारत की बात करते हैं तो आज का युग ही महाभारत का युग है, क्योंकि यहाँ हर घर में, हर दिल में, हर अगर हम देखें तो हर मन में महाभारत एक वो घमासान युद्ध चल रहा है जिसे हम धर्म युद्ध भी कहते हैं।
जी। हम्म।
क्योंकि वो तो हमने पिछली बार की बात में हमने ये समझा था कि पांच पांडव वो कौन है और किस तरह से अर्जुन वो आ, हम में से हर कोई वो व्यक्ति जो सीकर है, जो परमात्मा के साथ प्रीत लगाता है। हमने कौरवों की बात को भी समझा था।
हम्म, हम्म।
तो ये जस्टिफिकेशन आज हमारे सामने है कि महाभारत यानी आज का युग, आज ही महाभारत का वो वक्त है जब आज के बाद जब ट्रांसफॉर्मेशन होगा, जब वो परिवर्तन की बात है, तब सतयुग की स्थापना। और आज ही जैसा हमने कहा कि परमात्मा तभी आते हैं, गीता उवाच में उन्होंने गीता के जो उपदेश में कहा, तो परमात्मा को हमने ये जो वेदव्यास ने जिन्होंने रचना की, ये मैं एक्चुअली क्लैरिफाई इसलिए कर रही हूँ कि सभी दर्शकों के साथ भी हो जाए कि श्री कृष्ण का वो रूप जन्म लेते लेते जो नॉर्मल एक साधारण से व्यक्ति का रूप हो चुका था, कलयुग में आते आते उसमें उन्होंने प्रवेश किया।
साक्षात्कार। हम्म। हम्म। हाँ, उसमें उन्होंने प्रवेश किया और इसीलिए सारी गीता के अंदर कहीं पर भी श्री कृष्ण वाच नहीं आता है, क्योंकि वो श्री कृष्ण का जो साधारण स्वरूप जिसको मनुष्य पहचान नहीं पाए और कोटों में कोई कोई में भी कोई विरला ही उस स्वरूप को पहचान करके उसको प्राप्त कर सके,
हम्म। Actually you very right, you know, अगर श्री कृष्ण का वही दिव्य रूप आज होता तो हम में से कौन है जो नहीं पहचानता?
नहीं पहचानता।
क्योंकि महाभारत का युग तो यही लगता है, धर्म की अति ग्लानि यही वक्त नजर आता है जो हुई है।
यही है। हम्म
इससे ज्यादा हमें कोई याद नहीं कि कोई धर्म की ग्लानि हुई होगी जिस हालात में हम हैं, और जिस तरह से गीता जो है, गीता की हर बात जो है वो ये कहती आ रही है।
हम्म
सच्ची बात तो ये है, सचमुच हमें समझने की ज़रूरत है, अगर श्री कृष्ण अपने सही स्वरूप में आ जाते तो हम क्यों नहीं पहचान पाते उन्हें?
हाँ, और वही नर से श्री नारायण बनते हैं और श्री नारायण का वही बचपन का स्वरूप श्री कृष्ण। लेकिन श्री कृष्ण भी आज दुनिया में इतना हर एक के दिल में बसा हुआ है, क्योंकि श्री कृष्ण जैसे मनुष्य में परम पवित्र आत्मा और कोई नहीं है।
हम्म। हम्म।
माना भगवान के बाद, परमात्मा के बाद सर्वश्रेष्ठ आत्मा अगर हो मनुष्य में, पुरुषों में उत्तम, वो श्री कृष्ण था।
हम्म।
सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, सर्वगुण संपन्न, इतनी श्रेष्ठ आत्मा जो हो तो क्यों नहीं लोग भगवान के रूप में उसको पूजा करें।
हम्म।
परमात्मा के बाद अगर इस संसार के अंदर पूजनीय सर्वश्रेष्ठ अगर आत्मा है तो वो है श्री कृष्ण की आत्मा।
हम्म।
और इसीलिए आज इतनी उसकी मान्यता हर एक के हृदय में बसी हुई है।
हम्म।
सोलह कला संपूर्ण।
यहाँ 16 कला संपूर्ण का भी एक क्लैरिफिकेशन हम ये चाहेंगे कि बहुत से लोग ये सोचते हैं कि 16 कलाएं यानी कि अ, जो डिफरेंट आर्ट्स हैं, डिफरेंट फील्ड्स ऑफ आर्ट्स हैं, कि चाहे वो म्यूज़िक हुआ, डांस हुआ, क्योंकि श्री कृष्ण की जहाँ बात आती है वहाँ रासलीला भी आती है, वहाँ युद्ध कला की बात भी आती है, वहाँ अ, बाकी सारा जो चंचलता की बात आती है, वहाँ मासूमियत की बात भी, बचपने की बात भी आती है, भोलेपन की बात भी, प्यार भी बहुत आता है।
हम्म हम्म माना कहने का भावार्थ के परफेक्शन, सोलह फिगर जो है परफेक्शन का फिगर है।
तो क्या 16 कलाएँ मतलब?
कोई बात हंड्रेड परसेंट करेक्ट होती है तो हम कहेंगे सोलह आनी सच है।
हम्म। हम्म।
संपूर्ण खिला हुआ चंद्रमा होता है तो कहेंगे सोलह कला संपूर्ण है।
हम्म।
सोलह श्रृंगार की बात है, माना परफेक्शन।
हम्म।
परफेक्शन जहां है तो श्री कृष्ण माना वो परफेक्शन का स्वरूप था कि जिसके अंदर कोई कमी निकाल नहीं सकते थे। श्री कृष्ण ने गोपियों के वस्त्र हरण किए या इस तरह की जो बातें, मक्खन चोर के रूप में उसको प्रसिद्ध कर दिया कि भाई उसने युद्ध सिखाया, अर्जुन को युद्ध करने की प्रेरणा दी।
बिल्कुल, यहाँ एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा बात जो आती है जब गीता उपदेश की बात आती है कि एक तरफ तो युद्ध की बात हो रही है, युद्ध माने ऊर्जा चाहिए, क्रोध जब तक नहीं होगा तब हम वो हिंसक युद्ध नहीं कर पाएंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
दूसरी तरफ गीता ही कह रही है कि काम, क्रोध, मोह, अहंकार और लोभ जो है ये सबसे, अ, हाँ, जो विकार हैं, तो बिना क्रोध के वो हिंसक युद्ध, तो कौन से युद्ध की बात है?
महाशत्रु है। हम्म। हाँ, तो ये बताता है कि ये कोई स्थूल युद्ध की बात नहीं है, ये एक मनोयुद्ध की बात है कि मनुष्य के अंदर रहे हुए जो ये मनोविकार है, ये बुराइयां हैं, इन बुराइयों से युद्ध करने की बात है।
क्योंकि कई बार लोगों के मन में ये सवाल उठता है जब गीता पढ़ते हैं उषा बहन कि एक तरफ तो युद्ध के मैदान में खड़े हैं जहाँ ज़रूरत है, बिल्कुल भी टाइम ही नहीं होता, मतलब जिस तरह के युद्धों को हम देखते आ रहे हैं, बात करते आ रहे हैं, चाहे वो अ, शस्त्रों से अस्त्रों से कैसे भी लड़ाई हो रही है, तो वहाँ ये इतनी लंबी बातें और अ, समाज को परिवर्तन करने की, खुद को परिवर्तन करने की बातें जिसकी वहाँ पे ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
वहाँ तो सिर्फ एक ध्येय होना चाहिए कि मुझे अपने शत्रु को मारना है, तो वहाँ ये सारी बातों की ज़रूरत क्या थी?
हम्म। हम्म। तो यही बताता है ना कि कुरुक्षेत्र का मैदान माना कोई लड़ने का मैदान नहीं, क्योंकि आज भी अगर हरियाणा में चले जाए और कुरुक्षेत्र के मैदान को देखे तो वहाँ अक्षौणी की सेना खड़ी भी नहीं हो सकती।
हाँ।
अक्षौणी माना कितने हो गए, आज संसार के अंदर अक्षौणी लोग हैं।
हम्म।
अब वो अक्षौणी लोग को पूरी पृथ्वी चाहिए, तो वो इतने लोग वो उस छोटे से मैदान में खड़े भी नहीं हो सकते हैं, है ना। लेकिन एक मैदान हम सबके भीतर भी है और वो है कर्म क्षेत्र का मैदान। और जब इंसान कर्म के क्षेत्र पर होता है तो वहाँ उसको निरंतर एक संघर्ष करना पड़ता है, एक मनोयुद्ध से गुजरना पड़ता है, और उस वक्त व्यक्ति अपनी कमजोरियों के वश हो जाता है। तो उसके लिए जो बार-बार अर्जुन अपनी कमजोरी के वश हो रहा था, तब भगवान ने उसको कहा ये काम क्रोध ये महाशत्रु है, ये तेरे ज्ञान को ढक लेता है। बहुत सुंदर उदाहरण उसमें आता है कि जैसे शीशे को धूल ढक लेती है, है ना, अग्नि को धुआं ढक लेता है, इसी तरह मनुष्य, जो मनुष्य काम और क्रोध के वश हो जाता है, उसके बुद्धि को, बुद्धि के अंदर जो ज्ञान है, विवेक है, उसको ये ढक लेता है और विवेक कार्य नहीं करता।
हम्म।
आज भी दुनिया में अगर हम देखें कि कोई व्यक्ति बहुत क्रोधित होता है, क्रोध के या आवेश में आ जाता है, तो कहते हैं इसका विवेक नष्ट हो गया। विवेक यानी वो ज्ञान उस समय ढक गया। अहंकार जब आता है तो अहंकार उस विवेक को ढक लेता है।
हम्म।
तो ये बुरी वृत्तियां जो है ये ढक लेती है। तो इसीलिए अर्जुन जब कमजोरियों के वश हो जाता था जीवन के संघर्ष में, क्योंकि अर्जुन तो हमारी वास्तविक चेतना का प्रतीक है, तो वो चेतना जो है जब कर्म क्षेत्र में आती है तो कर्म क्षेत्र में आने के कारण जब उसका ज्ञान विवेक ढक जाता है ये बुराई बुरी वृत्तियों के वश होने के कारण, तो उस वक्त उसको कुछ सूझता नहीं है।
और उस वक्त वो इन विकारों के सामने हारने का अनुभव करता है।
Very true. Actually, now is the time to really look at Mahabharata in the real perspective.
हम्म
हमें सचमुच ये ज़रूरत है कि हम इसको सही परिप्रेक्ष्य में देख पाएँ और आज एक बात हम अपने साथ रखें जहां हम शिव महोत्सव को सेलिब्रेट कर रहे हैं, महाशिवरात्रि का वो पर्व, अगर हम इसको बिल्कुल समझते हुए करेंगे कि गीता उपदेश जो कि मानवता का उपदेश है, जो मानव को एक अपने जीवन जीने का एक बात बताता है, वो देखा जाए, समझा जाए तो शिववाच है।
हम्म। हाँ, ये कहे कि गीता जो है एक जीवन जीने की कला सिखाती है कि ये संघर्ष या चैलेंजेस के युग के अंदर कैसे ये चैलेंजेस को संबोधित करते हुए या उसको पार करते हुए वो आत्मशक्ति को उजागर करते हुए हम ये हर चैलेंजेस को अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करते हुए कैसे अपने जीवन को जिए।
कहीं ना कहीं हम्म
दिव्य गुणों से शिव बाबा तू हमको रोज सजाए। ज्योति बिंदु से नेह लगे तो स्नेह सदा लहराए। दसों दिशाओं को महकाए तेरा प्रेम तराना, तेरा प्रेम तराना। शिव की प्रीत ने सिखलाया सबसे प्रीत निभाना, सबसे प्रीत निभाना।
जब हम श्री कृष्ण की बात करते हैं तो परमात्मा द्वारा दिया गया वो ज्ञान, ये एक, क्योंकि यहाँ एक इतना हमने इतनी बार ये बात समझी है, तो श्री कृष्ण जो कि सतयुग के पहले राजा, जो एक पुरुषोत्तम राजा के रूप में और देव कहा भी जाता है कि सर्वश्रेष्ठ देवता के रूप में माने जाते हैं, सोलह कला संपूर्ण देवता, तो वो उनका जो कलयुग में स्वरूप रहा, आते आते आत्मा जहाँ तक आई, तो वो एक साधारण, अति साधारण मनुष्य के रूप में जब थे, तब परमात्मा ने उन्हें ही चुना, क्योंकि क्योंकि वही वो आत्मा थी जो श्री कृष्ण बनने के,
हम्म उन्हें ही चुना, क्योंकि दूसरे कोई आत्मा इतनी परफेक्ट वाली थी ही नहीं ना।
हाँ, हो ही नहीं सकती थी उसमें,
वो कलयुग के अंदर भी इतनी परफेक्ट माना सभी मनुष्य आत्माओं में अच्छी थी और इसीलिए उसको ही चुना और उसके रथ के माध्यम से ही वो माना इसीलिए अर्जुन का रथ जो दिखाते सूर्य का रथ था, पांच घोड़े वाला था।
सर्वश्रेष्ठ थी। हाँ।
तो ये पंच इंद्रिय एक रथ है ना, तो ये पंच इंद्रिया का रथ जो था वो अर्जुन को दिया और जहां पर बैठ करके श्री कृष्ण का जो वो साधारण स्वरूप था, उसमें परमात्मा ने दिव्य अवतरण करके वो गीता का ज्ञान दिया।
हम्म। हम्म।
इसीलिए पर काया प्रवेश करके, या जो कहा यदा यदा ही धर्मस्य, कि मैं अति धर्म ग्लानि के समय आ करके, माना वो एक अवतरण जो था उसके तन के अंदर, और वो तन के अंदर अवतरण के द्वारा गीता का ज्ञान दिया।
यहाँ अवतरण से जुड़ी एक बात तो हमें क्लियर हुई कि ये शिव उवाच जो गीता के हम बात करते हैं, गीता उपदेश की बात करते हैं, ये परमात्मा द्वारा दिया गया वो ज्ञान है जो हर आत्मा को जीवन जीने की कला सिखाता है।
हम्म।
और यहाँ हमारा ये कन्फ्यूजन, अब इसको let it sink in, let it you know go in, और हम इसके बारे में अपने अंदर मंथन करें कि क्या ये सही लगता है। और अगर आप सचमुच इसके ऊपर थोड़ी देर भी चिंतन करेंगे, क्लैरिटी अपने आप होती जाएगी। ऊषा बहन, यहाँ बात हम अवतरण की करते हैं। जैसा हम बात कर रहे हैं कि परमात्मा ने परकाया में प्रवेश किया, अवतरित हुए, उनके अवतारों की बात हर बार की गई है कि हर युग में अवतरण हुआ। वही बार बार बात आती है युगे युगे ही, तो आ, हर युग में अगर अवतरण हुआ तो चार युगों की बात है, चार अवतरण होने चाहिए थे। लेकिन हम दशावतार की बहुत एक इम्पॉर्टेंट महत्ता रखते हैं कि दस अवतार हुए हैं, फिर आगे और बढ़ जाते हैं और चौबीस आंशिक अवतारों की बात करते हैं, उससे आगे भी बढ़ते हैं तो हम ये कहते हैं कि कण कण में भगवान है। तो इसकी क्लैरिफिकेशन हम चाहेंगे।
देखो, यही तो मनुष्य एक इतना कंफ्यूज स्टेज में है, ये बताता है कि आखिर भी एक अवतरण था, चार अवतरण थे, दस अवतार थे, चौबीस अवतार थे, या कण कण में व्यापक है।
हम्म।
तो ये कंफ्यूजन
भाई अगर कण कण में ही व्यापक है तो अवतरित क्यों हो गए फिर?
वही ना, और ऑलरेडी है, और जब है ही तो फिर आने की ज़रूरत ही नहीं।
वो तो ऑलरेडी है ही।
अच्छा, अगर यही है तो फिर गीता के ये महावाक्य ही झूठे हो जाते, यदा यदा ही धर्मस्य, क्योंकि अगर यही है तो उसके होते इतना अधर्म कैसे?
हम्म।
उसके होते अगर चलो अधर्म हो भी गया तो फिर कौन आएगा, कहाँ से आएगा और कैसे विनाश करेगा?
हम्म।
फिर जो यहाँ है वो क्या कर रहा है, जो यहाँ है उसका अस्तित्व का महत्व क्या है?
हम्म।
तो इसीलिए आज देखो, किसी व्यक्ति को भी अगर कोई कह देना ये व्यक्ति तो जानवर जैसा है, तो गाली समझते हैं कि हमारा इंसल्ट कर दिया। लेकिन परमात्मा को अगर हम कण कण में कहते हैं, कण कण माना कूड़ा कचरा गंद गटर सब में है,
हम्म।
तो ऊंचे ते ऊंची हस्ती परमात्मा, क्या उसका ये स्थान है कि कूड़ा कचरा गंद गटर सब में है?
हम्म।
तो ये तो कितनी अधोगति हो गई। मैं ये दिखाता है कि मानसिकता मनुष्य की, हम्म, हाँ
वही हर कीट, मच्छर, मक्खी, हर चीज में हमने मान लिया वो कीट और जो कीटाणु हैं जो।
हाँ हाँ, उसमें भी है। तो अब ऊंचे ते ऊंची हस्ती का कहाँ हमने स्थान दे दिया?
और दूसरी ओर जब हम कोई, हमें कोई कुछ कहता है, बताता है, तो हम यही कहते हैं ऊपर वाला जाने।
हम्म।
कभी भूल से भी ये नहीं कहते नीचे वाला जाने या जो कण कण में व्यापक है वो जाने, ऊपर वाला जाने। तो ये मानसिक कंट्रोवर्सी एक बताती है कि मनुष्य स्वयं में कितना कंफ्यूज्ड है ईश्वर के अस्तित्व को लेकर के और उसके स्थान को लेकर के कि वो कहाँ है। और जबकि गीता में उसने कहा है कि हे अर्जुन, मेरा धाम परम धाम है, मैं परम धाम का निवासी हूँ जहाँ सूर्य, चंद्र और अग्नि की रोशनी पहुंच नहीं सकती है।
हम्म।
अब जब परमात्मा का धाम वो परम धाम, भगवान उवाच खुद वो कहता है कि मेरा धाम परम धाम है, तो वो कण कण में कैसे हो सकता है। लेकिन आज ये एक टोटल भावनात्मक है। भावनात्मक इसीलिए कि आज इस भावना को अगर लेकर के हम चले तो हमेशा हम सुरक्षित रहेंगे। जैसे कोई हमें कहता है बहन जी बाहर हम जा रहे होते और कोई कहे बहन जी आप अकेले जा रहे हैं, तो हम कहेंगे नहीं भगवान मेरे साथ है।
हम्म।
इस भावना को अगर लेकर चलो तो हर प्रकार की बुराइयों से हम बचे रहेंगे, कोई गलत काम हमसे नहीं होगा, कोई गलत विचार मन के अंदर नहीं आएगा। ये भावना को लेकर चलना बड़ी ऊंची बात है। लेकिन फिर भी जब ये कहा जाता है कि भाई कण कण में व्यापक है तो क्यों है, तो ये बात शास्त्र में क्यों आई? क्या शास्त्र में लिखी गई बात झूठी है? शास्त्र की बातें भी झूठी नहीं है, सिर्फ मनुष्य ने उस रहस्य को समझने का प्रयत्न नहीं किया है, इसलिए ऐसा महसूस होता है।
बिल्कुल, ये बहुत बहुत प्यारी बात यह है कि भावनात्मक स्तर पर देखें, हम हर पल ये कहें कि परमात्मा मेरे साथ है, या हर एक में मुझे परमात्मा का परछाई दिखे, मुझे आप में, सब में मुझे ये लगे कि ये परमात्मा के ही दिए हुए गिफ्ट है या ये परमात्मा ही, परमात्मा की ही देन है।
हम्म। नहीं, परमात्मा की देन उसकी विशेषताएं हैं, जो उसके अंदर अच्छाई है वो ईश्वर की देन है, लेकिन वो आत्मभाव वो हम विकसित कर सके कि अगर परमात्मा की मैं संतान हूँ, भगवान मेरे साथ है।
हम्म। हम्म।
जैसे आज एक बच्चा है और उसके साथ उसका पिता चल रहा है तो उस बच्चे को कोई भय नहीं है, वो निर्भय होकर के चलता है क्योंकि उसको पता है कि मेरा पिता हर वक्त मेरी रक्षा करने के लिए है।
हम्म। हम्म।
तो ये भाव के साथ जब वो चलता है तो एकदम नीडर होकर के चलता है। तो इसी प्रकार अगर ये कलयुगी दुनिया में भी हम इस भाव को लेकर के चले कि भगवान मेरे साथ है, सर्वशक्तिमान मेरे साथ है, तो कभी कोई बात में हमें भय नहीं आएगा, कोई बुराई हमसे नहीं होगी और हर एक को हम देखेंगे तो उस आत्मभाव से देख सकेंगे, आत्मभाव को विकसित कर सकेंगे, तो उस व्यक्ति के प्रति भी हमारे मन के अंदर बुरी भावना नहीं आएंगी, द्वेष नहीं आएगा, क्रोध नहीं आएगा, ये बुरी भावनाएं नहीं आएंगी।
हम्म।
लेकिन जब शास्त्र में ये बात आई है तो कहाँ उसका तथ्य तो जरूर है, उस तथ्य को हमने समझा नहीं है।
तो ऋषि मुनियों ने जब ये बात शास्त्र में लिखी तो क्यों लिखी? तो कहा जाता है कि पहले के समय के जो ऋषि मुनि थे वो अपनी दिव्य शक्ति से, तपस्या की शक्ति से आने वाले कली काल को देख सकते थे। और जब वो देखते थे कि कलयुग जब आएगा तो घोर पापाचार का युग होगा, मनुष्य घोर पाप कर्म करेगा, तो उनको पाप कर्म से बचाएं कैसे? तब उन्होंने शास्त्र में ये बात लिख दी कि हे मानव, तुम जब पाप करता है तो ये मत समझना कि तुझे कोई नहीं देख रहा है, भगवान तुझे देख रहा है, वो सब जगह है।
हम्म।
ताकि मनुष्य को एक भय रहे कि वो भगवान मुझे देख रहा है और वो पाप कर्म कम करे, ये भावना से लिखा गया।
हम्म। बिल्कुल। और यहाँ इसको ये भी जोड़ सकते हैं कि ये ना सिर्फ भय से पाप कर्म कम करे, बल्कि जब भय में हो तो ये एहसास कि सब जगह है तो मेरे साथ है, क्योंकि अब हम भय में हैं, हम भय में इसलिए हैं कि हमारे साथ क्या होगा ये हमें नहीं पता, अगला पल हमारा क्या होगा।
हाँ, मेरे साथ है, हम्म, नहीं पता। हम्म,
बहुत अच्छा लगा और कहाँ हमारा वक्त गया हमें पता ही नहीं चला उषा बहन।
अच्छा,
लेकिन ये परमात्मा की जहाँ बात करते हैं तो ऐसे ही समय का एहसास भी नहीं रहता। लेकिन आज की इस पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Om Shanti.
thank you.
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.